राधे राधे फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। आज हम कराएंगे अपने लाला को nauka vihar। तो nauka vihar कराने के लिए मैंने यहाँ पे एक टब लिया है। आप चाहे तो परात या टब कुछ भी ले सकते हैं। अब हम इसे शुद्ध जल से भर लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा गुलाब जल डालेंगे और इत्र भी स्प्रे करेंगे, ताकि जब भी हम अपने कन्हैया को nauka vihar कराएं उन्हें खुशबू आती रहे। अब थोड़ा सा इसमें हम फूल डाल लेंगे। फूलों को पानी में डालने पर ये देखने में बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा फूल डालेंगे और फूलों से टब को सजा लेंगे। मैंने यहाँ पे एक थर्माकोल का टुकड़ा लिया है, जिसमें मैंने प्लेट को रखकर टेप से कवर किया है। अब हम इसमें कोई भी एक मुलायम कपड़ा या तौलिया रख लेंगे और कान्हा जी को बिठाकर nauka vihar कराएंगे। आप जब भी कान्हा जी को nauka vihar कराएं उसके पहले आप कान्हा जी को अच्छे से उनका श्रृंगार कर ले, उनको अच्छे से तैयार कर ले और नाश्ता वगैरह का उनको भोग ज़रूर से लगा ले। मेरे जो लाला हैं वो थोड़े हैवी हैं, बड़े साइज के हैं, तो उनका वेट थोड़ा ज़्यादा है। इसलिए देखिए मैंने जैसे ही उनको पानी में बिठाया, प्लेट में पानी कुछ ही मिनट बाद भरने लगा। मैंने एक हाथ से प्लेट को पकड़कर थोड़ी देर पानी को हिलाकर उनको nauka vihar कराने की कोशिश की। उसके बाद फिर प्लेट को उल्टा करके पानी में मैंने उनको उसके ऊपर बिठा दिया। हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी है, इसलिए मैंने ऐसे ही पानी में अपने लाला को बैठाकर थोड़ी-थोड़ी देर पे पानी उनके ऊपर डालते हुए उनको शीतलता प्रदान करने की कोशिश कर रही थी। आप भी गर्मियों में कान्हा जी को ऐसे ही पानी में कुछ देर के लिए ज़रूर से बिठाएं। अगर आपके कान्हा जी हैवी हैं तो आप ऐसे बैठाकर उनको शीतलता प्रदान कर सकते हैं। आप चाहें तो पंखा भी चालू कर सकते हैं। पंखा चालू करने से हमारे लाला को और ज़्यादा शीतलता मिलेगी, तो आप पंखा भी चालू कर सकते हैं। आप जब भी कान्हा जी को nauka vihar कराएं तो बच्चों को ज़रूर से इसमें शामिल करें, क्योंकि ऐसी जो एक्टिविटी होती है वो बच्चों को ज़्यादा अच्छी लगती है। और हमारे कन्हैया भी खुश होते हैं, क्योंकि वो भी तो बाल स्वरूप है। तो आप जब भी कान्हा जी को nauka vihar कराएं बच्चों को ज़रूर से शामिल करें। गर्मी बहुत ज़्यादा है, इसलिए जितना हो सके आप कान्हा जी के लिए ठंडक प्रदान करने वाली, शीतलता प्रदान करने वाली वस्तुएं ही उनको भोग लगाएं। उनके पास पंखे की व्यवस्था ज़रूर से कराएं। गर्मियों में कान्हा जी को कॉटन के हल्के वस्त्र ही धारण कराएं।
और उनके पास मटके में हमेशा ठंडे पानी की व्यवस्था करें। तो आप गर्मियों में कान्हा जी की सेवा ऐसे ही करें, जिसे जितना हो सके हमारे लाला को, हमारे कन्हैया को शीतलता मिल सके, उन्हें गर्मी का एहसास ना हो, क्योंकि वो बाल स्वरूप है तो उनको शीतलता मिल सके। मैंने यहाँ पे बहुत ही सिंपल तरीके से अपने कन्हैया को, अपने लाला को नौका विहार कराने की कोशिश की है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है या आप भी इस तरह से अपने कान्हा जी को नौका विहार करा सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. Radhe Radhe. जय श्री कृष्णा।